हाँ जी नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel Pariksha Guide पर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं पीटीटी के बारे में। जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि पीटीटी के 15 मार्च 2023 से फॉर्म शुरू हो चुके हैं, 5 अप्रैल 2023 तक भरे जाएंगे। आपके पास कुछ ही दिनों का समय शेष बचा है। अगर आप भी 2 साल का बीएड या 4 साल का इंटीग्रेटेड कोर्स बीएड करना चाहते हैं, बीए बीएड बीएससी बीएड, तो आप लोग इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई कर दीजिए। अगर आपका सपना है टीचिंग फील्ड में जाना तो आपको ये फॉर्म ज़रूर भरना चाहिए। Rajasthan pre teacher education test, इसका 21 मई 2023 को एग्ज़ाम हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे हम बात करते हैं। जो इसमें आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो एमसीक्यू प्रकार के होंगे। 3 घंटे का आपको समय दिया जाएगा। टोटल प्रश्नों की संख्या 200 होगी, टोटल अंकों की संख्या 600 होगी और इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। एक प्रश्न 3 अंकों का रहेगा। अब हम लोग आगे बात करते हैं। इसमें आपसे 4 सेक्शन से प्रश्न पूछे जाएंगे। पहला है मेंटल एबिलिटी यानी कि रीजनिंग, रीजनिंग के 50 प्रश्न 150 नंबर के। फिर है टीचिंग एटीट्यूड एंड एप्टीट्यूड, इसके 50 प्रश्न 150 अंकों के। फिर है जर्नल अवेयरनेस यानी कि जीके, इसके भी 50 प्रश्न पचास, 50 प्रश्न 150 अंकों के। फिर है लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी यानी कि इंग्लिश और हिंदी। आपसे अगर आप परीक्षा में पेपर में हिंदी को सेलेक्ट करते हैं तो आपको हिंदी के 50 प्रश्न करने होंगे, नहीं तो इंग्लिश के 50 प्रश्न करने होंगे। अधिकतर विद्यार्थी हिंदी के ही 50 प्रश्न करते हैं। अब हम लोग जान लेते हैं इसके सिलेबस के बारे में, वो भी टॉपिक वाइज। तो पहला आपके सामने है मेंटल एबिलिटी यानी कि रीजनिंग का, मतलब कि रीजनिंग विषय में जितने भी टॉपिक आते हैं वो सभी आपको पढ़ने हैं, जैसे कि direction test, calendar, clock, coding decoding, alphabet series, ranking test, बैठने की व्यवस्था, puzzle, blood relation series, missing number, mathematical operation, logical Venn diagram, dice, analogy, classification, proper order, mirror and water image. मतलब कि आपको रीजनिंग के सभी टॉपिक अच्छे से तैयार कर लेना है। फिर है जीके का प्रश्न, फिर है जीके का पार्ट। तो जीके के पार्ट में आपको करंट अफेयर्स इंडिया की और अपने राजस्थान की थोड़ी बहुत, वैसे इंडिया के ही करंट अफेयर ज़्यादा पूछने के चांस रहते हैं। फिर आपसे भारतीय इतिहास और संस्कृति के बारे में पूछा जाएगा, भारतीय राजनीति, भारतीय भूगोल यानी कि इंडियन जियोग्राफी, फिर है जनरल साइंस के भी कुछ नौ दस प्रश्न आपको देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद आपको राजस्थान का जीके, इंडियन जियोग्राफी का ये टॉपिक आप तैयार कर लीजिएगा। वर्ल्ड जियोग्राफी से प्रश्न आएंगे, राजस्थान जीके, कला संस्कृति, इतिहास, भूगोल, ये सभी। फिर है सामान्य विज्ञान, जैसा कि मैंने आपको बता दिया है कि इससे नौ दस प्रश्न पूछे जा सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं शिक्षण, यह शिक्षण योग्यता, टीचिंग एप्टीट्यूड, तो इसमें social maturity, leadership, professional commitment, ये सब आपको टॉपिक पाँच छः टॉपिक हैं जो आपको तैयार कर लेने हैं। बाकी ये सबसे आसान रहने वाला है आपका पोर्शन, क्योंकि इसमें आपका कोई भी नंबर मतलब कि कटेगा नहीं। आप कुछ भी इसमें करके आओगे तो आपको उसका नंबर मिलेगा, भले एक नंबर मिले आपको अंक उसमें मिलेगा, ठीक है। जैसे अगर आप चार ऑप्शन है, बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन पर राइट करते हो, यानी कि करेक्ट आंसर को चूज करते हो, तो आपको बिल्कुल तीन नंबर दिए जाएंगे। आप सौ में से सत्तर पर टिक करते हो तो आपको दो नंबर दिए जाएंगे। आप फिफ्टी के लगभग रहते हो तो आपको एक नंबर दिया जाएगा तीन में से। तो इसमें कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है। अब चलते हैं आगे। फिर है हिंदी व्याकरण। इसमें हिंदी वर्णमाला, विराम चिन्ह, वर्तनी, शुद्धि, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, कारक, उपसर्ग, प्रत्यय, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, अनेकार्थी शब्द, युग्म शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, संधि, समास, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, ये सभी टॉपिक आपको पढ़ने हैं जो एक हिंदी व्याकरण में होते हैं। उसके बाद है English grammar, tense, active and passive voice, direct and indirect, narration, transformation of sentence, article and determiners, prepositions, sub subject verb agreement, synonym, antonym, idioms and phrases, one word substitution, ये सब टॉपिक आपको पढ़ने हैं इंग्लिश में। तो ये आपका पूरा सिलेबस मैंने आपको बता दिया है, ठीक है दोस्तों। और अगर आपने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है तो जाकर फॉर्म भर देना। पाँच अप्रैल इसकी लास्ट डेट है, इक्कीस मई को आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। इसीलिए आपके पास अभी भी मतलब कि मार्च के ये दो चार दिन निकाल दें तो आपके पास पूरे एक महीना बीस दिन का समय बाकी है। इसके अंदर आप एक अच्छी रणनीति बनाकर तैयारी कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि मेरा मनपसंद कॉलेज मुझे मिले मेरे ही शहर में, तो आपका टारगेट साढ़े चार सौ नंबर यानी कि साढ़े चार सौ प्लस का रहना चाहिए, तभी जाकर आपको एक बेस्ट कॉलेज मिल सकता है राजस्थान में। तो इसी के साथ वीडियो को करते हैं समाप्त। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और अपने भाई को सपोर्ट जरूर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।